दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने channel I N D plus में। दोस्तों अगर आप लोगों ने भी धनी वन फ्रीडम की क्रेडिट लिमिट यूज कर रखी है या फिर Dhani one freedom credit limit आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं, एक्टिवेट करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप लोग जरूर वॉच करिए। दोस्तों इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप लोग धनी वन फ्रीडम की क्रेडिट लिमिट यूज करते हैं तो आपको कितने charges यहाँ पे देने पड़ सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिए। दोस्तों आप लोग धनी के किसी भी अपडेट की वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। चलिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप लोग जो है Dhani one freedom credit limit जो कि एक्टिवेट करते हैं या फिर यूज करते हैं तो आपको कितने charges देने पड़ सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग जो है Dhani one freedom credit limit है एक्टिवेट करते हैं तो उसके भी charges आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। और वहीं अगर आप लोग जो है Dhani one freedom credit limit आप लोग यूज करते हैं तो उसके भी charges आप लोगों को पे करने पड़ेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको बताया जाता है कि यहाँ पे जीरो इंटरेस्ट लगेगा और जीरो प्रोसेसिंग फीस। यहाँ पे दोस्तों अप टू एक लाख रुपए तक आप लोग ले सकते हैं, जो कि Dhani one freedom credit limit है। यहाँ पे आप लोगों को अप टू एक लाख रुपए तक लिमिट मिल जाती है और रीपेमेंट करने के लिए आपको तीन महीने का टाइम मिल जाता है। आप लोग बिना किसी इंटरेस्ट के आप लोग तीन महीने तक इसे रीपेमेंट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अगर आप लोग Dhani one freedom credit limit है जो एक्टिवेट करते हैं तो एक्टिवेट करने के आपसे दो सौ रुपये यहाँ पे चार्ज ले लिए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे अगर आप लोग जो है Dhani one freedom credit limit activate करते हैं, यहाँ पे दोस्तों दो सौ रुपये charges लगाए गए हैं जो कि धनी सब्सक्रिप्शन charges हैं। अगर आप लोग धनी वन फ्रीडम का जो क्रेडिट लिमिट है वो एक्टिवेट करते हैं तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शन charges करके आपसे दो सौ रुपये तो ये लिए जाएंगे। उसके बाद से चलिए मैं आप लोगों को और charges दिखा देता हूँ जो यहाँ पे लगे हुए हैं, ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों वो जो charges हैं वो अलग हो गए, वो तो हमारे हो गए धनी वन फ्रीडम एक्टिवेट करने के charges जो कि दो सौ रुपये सब्सक्रिप्शन चार्ज हो गए। लेकिन ये जो charges हैं ये अलग हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, जो कि एक ढाई सौ रुपये का लोन अकाउंट यहाँ पे क्रिएट है। यहाँ पे दोस्तों मैंने जो कि यहाँ पे सौ रुपये यूज करे हुए हैं, लेकिन यहाँ टोटल मुझे रीपेमेंट करनी होगी ढाई सौ की। अब ये ढाई सौ की रीपेमेंट कैसे करनी होगी, चलिए मैं आप लोगों को वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैंने जो है धनी वन फ्रीडम का जो अकाउंट है वो ओपन कर लिया। चलिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो कि ओपन हो गया। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहूँगा। यहाँ अगर आप लोगों ने Dhani one freedom credit limit ले रखी है, अगर आपका जो ट्रांजैक्शन फेल हो रहा है तो जो ट्रांजैक्शन फेल होने का रीज़न है, बार बार ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जा रहा है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, ये देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों आपके अकाउंट में जो कि ट्रांजैक्शन लिमिट लगी हो सकती है, आप लोग इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो कि मेरे अकाउंट पे यहाँ पे लिमिट लगा दी गई पर ट्रांजेक्शन, यानी मैं पाँच सौ रुपये से ज़्यादा यहाँ पे ट्रांजैक्शन नहीं कर सकता एक बार में। अगर दोस्तों मैं 500 से ज़्यादा ट्रांजैक्शन करूँगा तो जो मेरी ट्रांजैक्शन है वो बार बार फेल हो जाएगी। यहाँ पे दोस्तों सबसे बड़ा पॉइंट, पहला पॉइंट इसका ये हो गया कि यहाँ पे दोस्तों जो है आपके धनी वन फ्रीडम अकाउंट में यहाँ पे लिमिट लगा दी जाती है। आपको लिमिट तो मिल जाती है जैसे पाँच हज़ार या फिर दस हज़ार, लेकिन आप लोग उसे एक बार में यूज नहीं कर सकते। उसके बाद से यहाँ पे दोस्तों आप लोग जो है अपनी लिमिट बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं, आपको मॉडिफाई लिमिट का ऑप्शन मिलता है। लेकिन अगर आप लोग जो है मॉडिफाई लिमिट करते हैं तो उसके भी आपको charges देने पड़ेंगे। दोस्तों यहाँ घुमा फिरा के बात वही होने वाली है कि ये लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे, प्रोसेसिंग फ़ीस नहीं ले रहे हैं, लेकिन आपको जो है ये credit limit use करने के लिए आपसे यहाँ पे पूरे charges ले लेंगे। दोस्तों आप लोग जो है इनका धनी वन फ्रीडम एक्टिवेट करो, उसके सब्सक्रिप्शन charges आपसे दो सौ रुपये लेंगे। वहीं अगर आप लोग जो है इनका credit limit use करते हो तो उसके भी charges लेंगे, और ट्रांजैक्शन लिमिट बढ़ाते हो आप लोग तो उसके भी charges लेंगे। चलिए यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को और charges दिखा देता हूँ, जो कि आप लोग जो इनकी credit limit use करते हैं तो आपको कितने charges लगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो कि मैंने धनी वन फ्रीडम क्रेडिट लाइन की सिर्फ यहाँ पे सौ रुपये यूज करे हुए हैं और सिर्फ एक ट्रांजेक्शन करी हुई है। उसके बाद से यहाँ पे चलिए मैं आप लोगों को लोन वाले डिटेल पे क्लिक करके यहाँ पे लोन वाली डिटेल पे जो इसके charges दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने दोस्तों सिर्फ सौ रुपये यूज करे हैं। उसके बाद से यहाँ पे बताया जा रहा है प्रोसेसिंग फ़ीस ज़ीरो। दोस्तों प्रोसेसिंग फ़ीस तो ज़ीरो है, लेकिन stamp duty charges हैं तो डेढ़ सौ रुपये लगा दिए गए। अब दोस्तों हमने तो सिर्फ सौ रुपये यूज करे हैं, उसके बाद से charges यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये लगे हुए हैं, ठीक है। ये stamp duty charges है, लेकिन यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ीस तो ज़ीरो बता रखी इन्होंने, ठीक है। उसके बाद से आपसे डेढ़ सौ रुपये stamp duty charges लिए जाएंगे और आप लोगों से दो सौ रुपये सब्सक्रिप्शन चार्ज यहाँ पे लिए जाएंगे। दोस्तों दो सौ रुपये सब्सक्रिप्शन चार्ज और डेढ़ सौ रुपये stamp duty charges, जो कि आप लोग जो है वन फ्रीडम credit limit आप लोगों ने धनी वन फ्रीडम credit limit यहाँ पे यूज कर रखी है, तो ये charges तो दोस्तों आप लोगों को पे करने होंगे। यहाँ पे दोस्तों आपका जो है लोन अकाउंट क्रिएट कर दिया जाता है। आप जो भी अमाउंट यहाँ पे यूज करते हैं, आप सौ रुपये दो सौ रुपये जितना भी अमाउंट यहाँ पे यूज करेंगे वो अमाउंट दोस्तों और आपके जो charges लगे हुए हैं, यानी डेढ़ सौ रुपये stamp duty charges और जितना भी अमाउंट आप लोग यूज करेंगे उसका टोटल करके यहाँ पे एक लोन आईडी क्रिएट कर दी जाती है, उसका एक ही अकाउंट बना दिया जाता है और वो टोटल अमाउंट आपके जो ईएमआई में कन्वर्ट हो जाता है और जो भी ईएमआई होती है वो आपके बैंक से ऑटो डेबिट हो जाती है, जो कि तीन महीने। तो ये तो हो गए दोस्तों जो कि धनी वन फ्रीडम credit limit के यहाँ पे charges अगर आप लोग यूज करते हैं तो। अब एक बात मैं आप लोगों को और बता देता हूँ दोस्तों, काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हमने जो है धनी वन फ्रीडम का जो credit limit है वो एक्टिवेट कर लिया, लेकिन हमें यूज नहीं करना है, तो क्या हमें charges पे करने पड़ेंगे? तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे अगर आप लोग जो है धनी वन फ्रीडम का जो इनका प्लान है वो एक्टिवेट कर लेते हैं तो जो सब्सक्रिप्शन charges हैं दोस्तों वो आपको यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। जो जो कि दो सौ रुपये यहाँ पे charges होते हैं दोस्तों, ये आपको लग जाएंगे अगर आप लोग यूज करें या फिर ना करें। अगर आप लोगों ने इनका जो ये वन फ्रीडम का जो प्लान अगर आप लोगों ने ले रखा है, credit limit एक्टिवेट कर रखी है, तो उसके charges तो आपको पे करने पड़ेंगे दोस्तों, क्योंकि ये जो सब्सक्रिप्शन charges है दोस्तों ये हर यूज़र को यहाँ पे लगने वाले। एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ दोस्तों, यहाँ पे तो आपके जो पहला तो हो गया आपका सब्सक्रिप्शन चार्ज, दूसरा हो गया जो कि stamp duty charges हो गए दोस्तों, उसकी भी एक लिमिट है। अगर आप लोग जो है पच्चीस सौ रुपये तक यूज करते हो तो आपके डेढ़ सौ रुपये charges लगेंगे। वहीं अगर आप लोग जो है पच्चीस सौ से प्लस यूज करते हो तो आपके ढाई सौ रुपये charges लगेंगे। इस बात का आप लोग ध्यान रखिए। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो है धनी के सभी charges समझ गए होंगे कि अगर आप लोग जो है Dhani one freedom credit limit use करते हैं तो आपसे किस प्रकार से यहाँ पे charges लिए जाते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.